हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, सर्दियां आ गई है और सर्दियों में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, टेनिंग हो जाती है, धूप की वजह से कालापन आ जाता है हमारे चेहरे पे। और अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, झाइयों की भी प्रॉब्लम है, झुर्रियाँ भी आ गई है, आपकी स्किन पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं है, निखार चाहते हैं अच्छा सा अपने चेहरे पे, तो सर्दियों के लिए ये वाला face pack बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो इससे आपकी स्किन पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच बेसन। बेसन हमारे चेहरे के दाग धब्बों को दूर करता है, कलर को फेयर बनाता है। चेहरे के लिए बेसन जो है ना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आपकी स्किन को बेसन सूट नहीं करता है तो इसकी जगह आप गेहूं का आटा ले सक ले सकते हैं, सॉरी। उसके बाद मैंने यहाँ पे चार से पाँच कतरे जो है ना केसर के लिए हैं, थोड़ी सी केसर ली है मैंने। और ये केसर जो है हमारे कलर को फेयर बनाएगी, चेहरे के ऊपर बहुत अच्छा निखार लाएगी। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच शहद। शहद हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करेगा, ड्राइनेस को दूर करेगा, दाग धब्बों को दूर करेगा, कलर को फेयर बनाने में भी हेल्प करता है शहद जो है। तो शहद आपको एक चम्मच के अब एक चम्मच भर के ले लेना है। उसके बाद यहाँ पे ले रही हूँ कच्चा दूध। कच्चा दूध जो है हमारे चेहरे की झाइयों को दूर करेगा, चेहरे पे जितना भी कालापन है उसे निकाल देगा। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने कच्चा दूध लिया है। अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं है तो गर्म दूध को ठंडा करके उसे लेना है। उसके बाद अच्छे से सबको मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छा face pack है, आप इसे अच्छे से मिक्स करें और आप इसे हफ्ते में कम से कम तीन बार ज़रूर ट्राई करें। इससे आपकी स्किन पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। धीरे धीरे आपके चेहरे की झुर्रियाँ जाने लगेगी, दाग धब्बे हैं, jhaiyan हैं तो वो भी जाने लगेगी। चेहरे पे जितना भी ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगा, चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आएगा। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो इसे दो से तीन दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए फटाफट से इसे लगाते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पर प्रेस करना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अपने चेहरे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद ये वाला face pack जो है पूरे चेहरे पे लगा लेना है, अच्छे से पूरे चेहरे पे लगाना है। अगर बच जाए तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो इसे पूरे चेहरे पे मैंने अच्छे से लगा लिया है। मैंने यहाँ पे लगा के पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया है। पंद्रह मिनट के बाद मैंने ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लिया है। गुनगुने पानी से धोना है या फिर ठंडे पानी से धो सकते हैं, गर्म पानी का यूज़ नहीं करना है। आपके चेहरे पे एक बार में ही बहुत अच्छा ग्लो आएगा। आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आया है, बहुत अच्छी स्किन हो जाएगी। जितनी भी प्रॉब्लम है आपके चेहरे से वो दूर दूर हो जाएगी। तो बहुत अच्छी रेमेडी है, आप ज़रूर इसे ट्राई करें। आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।